सो हेलो फ्रेंड्स, बैंक से संबंधित कुछ जानकारियाँ। जी हाँ दोस्त, यदि आपको भी बैंक के छोटे-छोटे वर्ड कंफ्यूजन करते हैं तो यह वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में आपको बैंक के जो छोटे-छोटे वर्ड होते हैं उनका पूरा नाम क्या होता है उसे बताया गया है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले एसी। जी हाँ दोस्त, आपको कहीं पर भी ए स्लैश सी लिखा हुआ मिले तो आप समझ जाएं कि उसका पूरा नाम अकाउंट है। और दूसरा है IFSC। आप पैसे भेजने के लिए अकाउंट नंबर और IFSC code का तो इस्तेमाल करते ही होंगे। IFSC का पूरा नाम होता है इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड। और नेक्स्ट है MICR, जिसका पूरा नाम मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन होता है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड में समझते हैं ATM। आप पैसे निकालने के लिए ATM machine पर जाते हैं। क्या आपको पता है कि ATM का पूरा नाम क्या होता है? यदि आपको पता है तो नीचे कमेंट करें। तो चलिए जानते हैं कि ATM का पूरा नाम क्या होता है। ATM का पूरा नाम ऑटोमेटेड टेलर मशीन होता है। और नेक्स्ट है पैन। पैन का पूरा नाम होता है परमानेंट अकाउंट नंबर। और नेक्स्ट है BOP, जिसका full form balance of payments होता है। यहाँ पर मैं जितना भी आपको बता रहा हूँ, क्या करें आप इन सभी को नोट कर लें ताकि आपको फ्यूचर में कभी भी यह भूले नहीं। नेक्स्ट समझते हैं KYC। अभी जो है अधिकतर कस्टमर के अकाउंट में KYC lock लग जा रहा है, तो KYC का पूरा नाम क्या होता है अब आप जान लें। नो योर कस्टमर, यानी कि अपने कस्टमर के बारे में जानना, जिसका पूरा नाम KYC है। इसे शॉर्ट में KYC और इसका पूरा नाम नो योर कस्टमर. और LIC का पूरा नाम तो आप जानते ही होंगे, अगर नहीं जानते हैं तो जान ले, life insurance corporation of India. और नेक्स्ट है EMI। आपने यह शब्द कई बार सुना होगा, EMI यानी कि किस्त पे आप कोई सामान ले ले, तो इसका पूरा नाम जो है इक्वेटेड मंथली इंस्टॉलमेंट, यानी कि EMI through जो होता है आप कोई भी सामान लेते हैं तो आप उसका पैसा मंथली बेसिस पे आपको देना पड़ता है। तो यह जो है EMI short name है और इसका ये बगल में जो है पूरा नाम है, तो इसे आप याद रख लें। और नेक्स्ट समझते हैं BOP, जिसका पूरा नाम बिल ऑफ एक्सचेंज होता है। यह बैंकिंग से संबंधित ये सारे वर्ड आपको बैंकिंग में ही देखने के लिए मिलते हैं। और नेक्स्ट है GST, जिसका पूरा नाम है गुड्स एंड सर्विस टैक्स होता है GST का। और अगला है CA। CA का पूरा नाम चार्टेड अकाउंटेंट होता है। RBI, RBI का पूरा नाम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया होता है।
चलिए नेक्स्ट स्लाइड में समझते हैं UPI. आज अधिकतर पेमेंट में UPI का इस्तेमाल किया जा रहा है, लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको UPI का पूरा नाम क्या होता है उन्हें नहीं पता। यदि आप भी उन लोगों के कैटेगरी में आते थे तो अब इस वीडियो को देखने के बाद अब आप उनसे एक्स्ट्रा पर्सन बन जाएंगे। तो UPI का पूरा नाम जो है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस होता है। और नेक्स्ट है NEFT, NEFT, national electronic fund transfer इसका पूरा नाम होता है। और आगे है RTGS, जिसका पूरा नाम रियल टाइम ग्रोस सेटलमेंट होता है, यानी कि RTGS का फुल फॉर्म जो है रियल टाइम ग्रोस सेटलमेंट होता है। नेक्स्ट जानते हैं IMPS। IMPS का पूरा नाम इमीडिएट पेमेंट सर्विस होता है। यदि आप NEFT, RTGS, IMPS इन सभी के बारे में एक एक करके पूरी डिटेल में जानना चाहते हैं तो मैंने इस चैनल पर इन सभी के बारे में पूरा डिटेल वीडियो बनाया हूं, तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी उस उन सभी वीडियो का लिंक है, आप देखकर अपने नॉलेज को इंक्रीज कर सकते हैं। तो इन सभी के बारे में आप जानकारी ज़रूर लें। चलिए आगे समझते हैं TDS। TDS का पूरा नाम टैक्स डिडक्शन एट सोर्स होता है। UIDAI, UIDAI ये शब्द जो है या वर्ड बोले तो आपने इसका जिक्र बोले या फिर नाम बोले तो आप बहुत बार देखे होंगे आधार कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर। आखिर UIDAI का पूरा नाम क्या होता है, चलिए इसे जानते हैं। तो UIDAI का पूरा नाम unique identification authority of India होता है। वाईफाई का पूरा नाम वायरलेस फिडिलिटी होता है। चलिए नेक्स्ट जानते हैं। इन्फो का पूरा नाम इंफॉर्मेशन होता है। NET का पूरा नाम नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है। OD का पूरा नाम जो है ओवरड्राफ्ट होता है। और DD का फुल फॉर्म बोले तो डिमांड ड्राफ्ट होता है। SBI का फुल फॉर्म तो आप जानते ही होंगे, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया होता है। आई होप कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। मेरे द्वारा जितने भी फुल फॉर्म बताए गए होंगे आपको यह समझ में आ गया होगा। यदि आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो Tech Ck World YouTube channel को सब्सक्राइब कर लें और बगल में बेल नोटिफिकेशन का भी एक ऑप्शन आएगा, उसे भी दबा दे ताकि मेरे द्वारा जो भी नया वीडियो अपलोड किया जाए आपके पास उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। यदि आपका कोई प्रश्न है या फिर आप कोई फुल फॉर्म पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करें।